प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है, उसे क्लिक कर दें. बस हूग गया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी. इछले कई महीनों से अपन सब पवित्र बाइबल के रोमियो नामक पुस्तक का अध्यान कर रहे थे. आज वा अध्यान अपने आखरी चरंड पर आ गया है. पंद्रवे अध्याय के चवद हुए पत में हम एक बहुत ही महतुपूर्ण इतना ही नहीं पढ़ने पर हमारे मन को उत्साह मिले इस तरह के एक भाग हम पढ़ते हैं. महां लिखा हुआ है, हे मेरे भाईयों, मैं स्वैम तुमारे विशे में निश्चे जानता हूँ कि तुम भी आप भलाई से भरे और ईश्वरी ज्यान से भरपूर हो. क्यों हर संडे इस तरह की सभा होती है और क्यों प्रभू के वचन से हम लोग सुनते हैं, क्यों इस तरह का सत्सम होता है, उसके पीछे बहुत सारे कारण है, लेकिन उसको सारांश में कहा जाए, तो इस वाक्य में है, वो वाक्य है कि तुम ईश्वरी ज्यान से भरपूर हो जाओ, इश्वरी ज्यान का क्या मतलब है, इस संसार के स्रिष्टी करताने, मेरे और आपके जानने के लिए जो बातें ताए की हैं, उन बातों के बारे में जब हम जान जाते हैं, तब हम इश्वरी ज्यान से भरपूर हो जाते हैं, आप कहेंगे कि हर व्यक्ति इश्वरी ग्यान से भरपूर होने चाहता है, सही है या गलत है, ना तो सही है या ना गलत है, उसका कारण क्या है, दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जो ईश्वरी ग्यान से विरोध करते हैं, बैर करते हैं, कारण क्या है, इसलिए कि वे पाप में जीवन बिताते हैं, उनने प् जाना है ना पहचाना है तो उनका तो जुकाव पाप की तरफ ही रहेगा उनका जुकाव तो बुझाई की तरफ ही रहेगा तो वो लोग तो ईश्वरी ग्यान को नहीं चाते हैं फिर संसार में थोड़े से लोग बच जाते हैं वे कौन जिनोंने प्रभु को जान कर प्रभु को अपना मुक्तिदाता ग्रहन किया है जिन लोगोंने प्रभु को मुक्तिदाता ग्रहन किया है उनके बीच में भी दो प्रकार के लोग होते हैं एक जो प्रभु को मुक्तिदाता ग्रहन करने के बाद जो प्रभु के ही रास्ते पर चलना चाहते हैं दो जिन्होंने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है लेकिन अब अपने रास्ते पर चलना चाहते हैं इस प्रकार के दो प्रकार के लोग हैं इन में जो वो लोग अपने रास्ते पर चलना चाते हैं, वो ईश्वरी ग्यान से भरपूर लोग अपने उनको नहीं कह सकते, यदि ईश्वरी ग्यान से भरपूर होते, तो वो लोग अपनी मन्मानी चलने के बदले, वो लोग प्रभु के रास्तों पर चलने की कोशिश करते, तो कुल मिलाकर संसार की जो करोडों की आबादी है उसमें से एक छोटी सी संख्या ऐसे लोगों की है जिन्होंने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में पाया है और जो प्रभू की इच्छा के अनुसार जीवन बिताना चाहते हैं और जो प्रभू की इच्छा के अनुसार जीवन बिताने की अपनी इच्छा के कारण प्रभू के वच्छन का ध्यान और मनन करते हैं और इस तरह से ध्यान और मनन करने के कारण उनका मन प्रभू की इच्छा से भरपूर है या जिनके बारे में यह कह सकते हैं कि इश्वरी ज ग्यान से वो लोग भरपूर है यह लोग बहुत थोड़े हैं इस पुस्तक के लिखने वाले ने जिनको यह पुस्तक लिखी जा रही है जिनको यह बहुत लंबा लेटर धेजा जा रहा है उनके बारे में कहा कि मुझे इस बात का पूरा यकीन है कि तुम लोग ईश्वरी ग् से भरपूर हूँ, आज शाम को जो पहला प्रश्न मैं भाई और बहनों से पूछना चाहता हूँ, वो यह है, प्रभु ने हमारी मदद की, हम कम से कम डेल्ड साल से नियमित रूप से प्रभु के बचन का अध्यान कर रहे हैं, हमने समय अन्य बातों में बरबात करने के बदल सत्संग के लिए हमको जो भी समय मिला है, वो समय बहुती ध्यान के साथ प्रभु के बचन के लिए हमने लगाया, समय बिताया, और जो लोग यहां आते हैं, वो लोग भी आपसी गपशप के बदले, वो लोग भी बहुती गंभीर तरीके से बैठ कर, बहुती सीरियसली बै कर प्रभु के वचन को सुनते हैं क्यों इसलिए कि जितने लोग आज इस प्रभु की सभा में बैठे हैं सभी लोगों के मनने एक इच्छा है प्रभु अपने बारे में मुझे ज्यान दीजिये मैं आपके बारे में जानना चाहता हूं मैं आपके बारे में सीखना चाहता हू मैं जानता हूँ कि जितना ज्यादा मैं आपके बारे में जानूंगा, मैं उतना ही आपके निकट होता चला जाओंगा, और मैं जितना आपके निकट होता चला जाओंगा, मेरा जीवन उतना ही पवित्र और समर्पित होता जाएगा, यह हम सब जानते हैं, और इसलिए आज श अच्छी बात है लेकिन क्या हम को इस बात का भरोसा है कि वाकई में इन दिनों हम प्रभु की निकटता में जीवन बिता रहें हम प्रभु के निकट हैं क्या और यदि प्रभु के निकट है तो वाकई में ईश्वरी ज्यान से हम भरपूर हैं क्या इश्वरी ग्यान से भरपूर के एक उदाहरण मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ हम सब इस बात को जानते हैं कि मनश को गाने बहुत पसंद है और तमाम तरह के नए नए गाने लोग लिखते हैं, रेचना करते हैं और अपन लोग नए नए गाने सुनते हैं यद którzy पचास नए गाने सुनते हैं तो इसमें से कितने गाने है जो लोगों के बीच में बहुती प्रसिद्ध हो जाते हैं या popular हो जाते हैं शायद पचास में से एक गाना लोगों के बीच में जनप्रीती पा लेता है और फिर जहां देखो हर कोई उसी को गा रहा है आप गली से निकले तो बच्चे गा रहे हैं और दफ्तर में पहुँचे तो आपके बगल में कोई बैट कर उसी गाने को गुन-गुना रहा है इस तरह के चुने हुए गाने जो लोगों के दिल को पकड़ कर पूरी तरह से उस पर कबजा कर लेते हैं इस तरह के जब कोई गाना आता है और यदि वो गाना मैं और आप यदि जानते हैं और यदि गाते हैं और पसंद करते हैं तब क्या होता है तब अपन बैठ के किताब पढ़ रहे हो तो भी वो गाना मन में आता है काम कर रहे हो तो भी वो गाना मन में आता है चाई पी रहे हो तो भी वो गाना मन में आता है सनान कर रहे हो तब भी वो गाना मन में आता है बस में सफर कर रहे हो तो भी वो गाना मन में आता है ऐसा होता है या नहीं होता है ऐसा होता है और कई बार ये गाना अपने आप हमारे मन में इतनी बार आता है कि हम अपने आपको नियंतरित नहीं कर पाते हैं जब मैं और आप इश्वरिय ग्यान से भरपूर हो जाते हैं तो जिस तरह से वो गाना जो हमारे मनों को नियंतरित करता है जो हमारे मन में भरा हुआ है और हम चाहे या ना चाहे हर समय वो गाना हमारे मन के अंदर से हमारे मूँ में आता है उसी तरह से जो बेक व्यक्ति इश्वरिय ग्यान से भरपूर हो जाता है तो इश्वरिय बातें आत्मिक बातें वे बातें जो हमारे जीवन को स्वस्थ बनाती हैं वे बातें जो हमारे जीवन को पुष्ट बनाती हैं वे बातें जो हमारे आत्मिक जीवन को तंदुरस बनात हैं ऐसी बातें नियमित रूप से सुबह दोपहर शाम हम चाहे जहां भी बैठे वहां हमारे अंदर से ये बातें आने लगती हैं प्रभु के वचन में जिन लोगों के को ये पत्र पहली बार भीजा गया था उनसे तो कहा गया है कि मुझे इस बात का यकीन है कि तुम आज मैं भाई बहनों के सामने रखना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाई मेरी प्रिय बहन यदि आज मैं आप से पूछ हूँ कि मेरे प्रिय भाई या बहन क्या आप यह कह सकते हैं अपने जीवन के बारे में कि आप ईश्वरी ग्यान से भरपूर हैं तो आप क्या जवाब दे आप कहेंगी कि शास्त्री सर ये कैसे मैं कह सकता हूँ कि मैं इश्वरी ग्यान से भरपूर हूँ या नहीं हूँ आप कह सकते हैं उसका एक तरीका यह है कि आप जरा अपने आपको जांच कर देखें आपके मन में किस तरह की भावनाएं होकर गुजरती हैं जब आप दफ्तर में जाते हैं तो लोगों के साथ कॉम्पेटीशन प्रतिद्वेंदिता इसकी भावना आती है या लोगों के साथ सहीयोग की भावना आती है जब आप अपने एक भाई या बहन के बारे में सोचते हैं तो उस भाई या बहन से प्रतियोगिता के बारे में सोचते हैं या उस भाई या बहन की मदद करने की सोचते हैं उस भाई या बहन को यदि प्रभू ने कोई अनुग्रह दिया है तो जब हम उस अनुग्रह के बारे में सोचते हैं, तब हमारा मन क्या कहता है? हे प्रबु मुझे खुशी है कि मेरे फलाने भाई या बहन को आपने ये अनुग्रह दिया वो भाई या बहन वाकई में उस अनुग्रह के योगी था या योगी थी और मुझे इस कारण खुशी है कि आपने उस भाई या बहन को इस तरह के आशिष्टी इस तरह का अनगर दिया क्या हम इस तरह से सोच पाते हैं हमें से हर आदमे को अपने सोचने का तरीका जाच कर देखना चाहिए यदि हमारे मन में अपने भाई या बहन के विरुद कडवाहट उनके विरुद इरशय या इस तरह की भावना आती है तो कुछ तो गड़बर है हम इश्वरी ज्ञान से भरपूर नहीं हैं बलकि सांसारी ज्ञान से भरपूर है और सांसारी ज्यान हमेशा हमको ईश्वर से अलग ले जाता है और जो भी ज्यान हमको ईश्वर से अलग ले जाता है वो हमको अपने भाईयों और बहनों से भी अलग ले जाता है तो आज हम अपने आपको जाचना शुरू करें जब भी हम प्रभु के वचन को पढ़ते हैं तो प्रभु के वचन के संदर्व में हमें अपने आपको जाचना चाहिए पिछले डेड़ साल से नियमित रूप से हम प्रभु के वचन को सुनते आए हैं पिछले डेड़ साल से हम एक दूसरे के साथ संगती करते आएं हैं, इन डेड़ सालों में प्रभू ने हम में से अलग अलग लोगों के जीवन को स्पर्ष किया है, हमसे बात्चित की है, प्रभू ने हमारी प्रार्थना सुनी है, प्रभू ने हमारी जरूरतें पूरी की है, हमारा मन उस प्रभु के प्रती जुका है क्या और हमारा मन प्रभु के हर तरह के ईश्वरी ग्यान से भरपूर है क्या और यदि ईश्वरी ग्यान से भरपूर है तो एक और बात हमारे जीवन में होगा और वो है भलाई से भरपूर इन दोनों में क्या connection है देखिए प्रभू का वचन हमको याब दिलाता है कि इस दुनिया में सब ने पाप किया है ऐसा कोई व्यक्ति संसार में नहीं है जिसने पाप ना किया हो और वही पद हमको ये भी याब दिलाता है कि चूंकि सब ने पाप किया है इसलिए हर गेक्ति प्रभू से दूर है प्रभू के गुणों से दूर है प्रभू के महिमा से दूर है और इसलिए हम हमारा जो स्वाभाविक स्वाव है उसमें भलाई से नहीं बुराई से भरपूर रहते हैं मनिश के मन में जो कुछ आता है वो बुराई ही बुराई होती है लेकिन जब मनश के मन को मन में प्रभू प्रवेश करके उसके मन को धीरे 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 बदलने लगते हैं तो उसके मन में जब ईश्वरी ग्यान से उसका मन भरपूर हो जाता है तो उसका रजल्ट क्या है वो भलाई से भी भरपूर हो जाता है यदि आप अपने जीवन को जाच कर देखें और यदि आपको लगे कि जितनी भलाई आपके जीवन में होनी चाहिए आपके भाईयों के प्रती आपके नाते रिष्टेदारों के प्रती आपके बाल बच्चों माबाप भाई बहनों अडोसियों पडोसियों के प्रती आपके मन में जिस तरह की भलाई होनी चाहिए यदि वो भलाई नहीं है तो आपको जाच कर देखना चाहिए कि ये भलाई क्यों नहीं इसके एक उदाहरंड मैं आपको बताना चाहता हूँ ऐसे कई भाई लोग हैं या बहन लोग हैं जिनके बारे में यदि हम कहें कि भाई उससे मदद मांगो तो लोग जल्दी से कह देते नहीं नहीं उससे मदद नहीं मांगना है उसके पास जाओ तो डाटेगा फट करेगा गाली गलोच करेगा और यह कहगा कि मुझे क्या तुम अपना काम जानो लेकिन ऐसे भी बहुत सारे भाई बहन लोग हैं जिनके बारे में हर कोई जानता है कि उस व्यक्ति से जाकर मदद मांगो तो किसी भी तरीके से यदि मदद कर सकता हो या कर सकती हो तो वो भाई या बहन जरूर मेरी मदद करेंगे क्यों? दोनों में फरक क्या है? एक मनिश के ज्यान से भरा हुआ है इसलिए उसका जीवन बुराई से भरा है दूसरा प्रभु के ज्यान से भरा हुआ है इसलिए वो भलाई से भरा हुआ है जरे एक बात बताईए मान लिजे कि आपका हाथ तूट गया है या आपके हाथ में कहीं फोड़ा फिंसी आ गया है सडक चलते किसी व्यक्ति से आप जाके पूछेंगे क्या कि ये हाथ कैसे जोड़ा जाए या इस फोड़े फिंसी को किस तरह से इसका इलाज किया जाए जी नहीं अपन डॉक्टर से जाके पूछते हैं क्यों डॉक्टर से जाके पूछते हैं इसलिए कि एक युवा भाई या बहन जो बुद्धिमान था जो दूसरों की सेवा करना चाहता था वो मेडिकल कॉलेज में गया पांच साल तक कठोर परिश्रम किया पांच साल तक मनिश के शरीर की बनावट उसकी रचना ए से लेकर जेड तक आ से लेकर अंत तक उसने पड़ा देखा उसके बाद साल भर अपने से सीनियर लोगों के अंडर उसने मरीजों की सेवा की इस तरह से कम से कम छे साल उसने मनिश के शरीर के बारे में शरीर की कमजोरी और बीमारी के इलाज के बारे में उसने आध्यान किया और अब उसका सारा दिमांग उस ज्ञान से भरा हुआ है और चूंकि उसका दिमांग उस ज्ञान से भरा हुआ है इसलिए यदि आप उस व्यक्ति के पास जाके उससे पूछेंगी भाईया यहां फोड़ा है या फुनसी है या हाथ तूट गया है क्या करना है तो चूंकि उसका दिमांग उस ज्ञान से भरा हुआ है इसलिए उसका नजरिया या सोचने का तरीका क्या है मैं जानता हूँ इसलिए मैं लोगों का इलाज करूँगा उसी तरह से मेरा और आपका मन जब प्रभू के इश्वरी ग्यान से भरा हुआ होता है तो चूंकि इश्वरी ग्यान से भरा है इसलिए हमारे सोचने का तरीका यह होगा मैं क्या भलाई कर सकूँ मैं क्या मदद करूँ, दूसरे को मेरी क्या जरूरत है, मैं किस तरह से चार लोगों के लिए आज भलाई कर सकता हूँ, हम सब इस तरह के लोगों के बारे में जानते हैं, तो आज जो सबसे महदुपूर्ण बात मैं अपने भाई और बहनों को बताना चाहता था, वो ये है, पुदेशी क्या है, कि प्रभु का वचन मेरे और आपके पापी मनों में जाकर धीरे धीरे उसको भर दे, जिस तरह से अपन बोतल पे फणल लगा कर उसमें पानी डालते जाते हैं, मिटी के तेल की बोतल हो तो मिटी का तेल डालते जाते हैं, और कुछ हो तो वो डालते ज जाते हैं, जिससे कि वो भर जाए और वो बाहर कहीं ना गिरे, इस तरह से डेर साल से मैं और आप बहुत ही जादा ध्यान लगा कर सुन रहे थे प्रभु के वचन को, और उसका आसल यह होने चाहिए कि हम यश्वरी ज्यान से भर गए हों, और मुझे इस बात का यकीन है कि इस सभा में जितने लोग बैठे हैं, उन में से जादा तर लोग यह कह सकेंगे कि हाँ भाई, हम जो अध्यान कर रहे थे, उसका हमको फायदा मिला है, उससे मेरे सोचने में फरक आया है, मेरा नजरिया बदल गया है, मैं जो कल तक बुराई सोचता था, आज यह सोचता हू कि मैं चार लोगों की मदद कैसे कर सकूँ, जब आप इस तरह से जवाब देंगे, तब प्रभु का वच्चन आपके जिवन में पूरा हो जाएगा, मैं इस बात को निश्चे जानता हूँ, कि तुम भलाई से भर गये हो, तो यह दो आपस में जुड़ी बाते थी, जो मैं आज शाम को आपके सामने रखना था, इश्वरी ग्यान से भरपूर हो जाएँ, भलाई से भरपूर हो जाएँ, लेकिन यह हमारे जीवन में क्यों होता है, क्यों प्रभु हमारे जीवन में इस तरह से करना चाहते हैं, वो पंद्रवे पत के आखर में हम देखते हैं, यह उ सानुग्रह के कारेंड हुआ जो प्रभु ने मुझे दिया है मैं और आप प्रभु के वचन की अनुसार हम जन्म से पापी हैं जो जन्म से पापी है वो प्रभु से दूर है और जो प्रभु से दूर है वो प्रभु की पवित्रता और प्रभु के स्वभाव से भी दूर है और जो प्रहु के सुभाव से दूर है उसके जीवन में सिर्फ पाप और अधर्म और गलत बातें आती हैं. लेकिन जब हम जो प्रभु के से दूर हैं हम लोग प्रभु के अनुग्रह के कारण जो प्रभु के पास पहुँच जाते हैं तब हम पहचान लेते हैं कि है प्रभु मैं पापी था मैं कभी भी आपके पास आने की योग ये नहीं था लेकिन आपने अपनी दया के कारण मुझे अपने पास बुलाया और अब मैं अपने आपके पास आकर आपका दर्शन पा रहा हूँ तो इस बात को पहचान गया हूँ कि प्रभू आपने मेरी मुक्ति मेरे उधार मुझे एक नया जीवन देने के लिए अपने जीवन सूली पर अर्पित कर दिया जब हम इस बात को पहचान लेते हैं तो तुरंत प्रभू के सामने गुटने के बल गिर के प्रभू से ये याचना करते हैं प्रभू मुझ जैसे पापी, नालायक, अधर्मी, कुकर्मी व्यक्ति के लिए आपने अपने जीवन दिया प्रभू ऐसा क्यों? मैं तो इसके योगी नहीं हूँ जब हम इस तरह से प्रभू से पूछते हैं तब प्रभू की वानी सुनाई देती है हे मेरे पुत्र हे मेरे पुत्री मैंने तुमारी सृष्टी इसलिए की थी कि तुम मेरे साथ संगती में जीवन बिताओ और तुम जब मेरे साथ संगती में जीवन बिताओ तो मेरा ज्यान तुमारे मन को भर देगा और जब मेरा ज्यान तुमारे मन को भर देगा तो तुमारे जीवन भलाई से बर जाएगा और जब प्रभु इस तरह से हमसे बोलते हैं तब प्रभु से हमारा प्रशन होता है प्रभु मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ प्रभु जिससे की मेरा जीवन आपके ज्ञान से भरपूर हो जाए तब प्रभु का जवाब होता है मेरे बेटे, मेरी बेटी, तुमको सिर्फ एक काम करना है, ये पहचान लो कि तुम पापी हो, ये पहचान लो कि तुम अपने आपको बचा नहीं सकते, और जब इस बात को पहचान लोगे, तो उसके साथ साथ मुझे मुक्ति दाता के रूप मैं ग्रहन करो, ये ग्रहन कर लो कि मैंने सूली पर ये बलिदान तुमारे लिए दिया है, जब हम इस तरह से प्रभु की वाणी को सुनकर, प्रभु से कहते हैं कि हे प्रभु, मैं वाके में इस बात को पहचान गया हूँ कि मैं पापी हूँ, मुझ में कोई योग्यता नह नहीं थी मैं वाकिय में पापी हूँ और आज मैं इस बात को आपकी वाणी सुनकर इस बात को मैं पहचान गया हूँ कि आपने सूली पर मेरे लिए अपने जीवन इसलिए दिया कि आप मुझसे स्ने करते हैं मेरी योगिता के कारेंड ने इसलिए कि आप मुझसे स्ने करते है और आज मैं आपको मुक्तिदाता ग्रहन करता हूँ जब हम ऐसा करते हैं तब प्रभु हमको वो नया जीवन देते हैं जो यहां बैठे हुए बहुत सारे भाई और बहन जिसको पाच चुके हैं और जिसके कारण उनके बीच में एक नया उनके जीवन में एक नईए खुश्य है एक बात बताईए यहां जितने बैठे हैं यह लोग अपने घरों से कजारों किलोमीटर दूर कठिन मेहनत कर रहे हैं जिससे कि अपने परिवार के लिए कुछ कर सके साल दो साल के बाद जब छुटियों में आप घर जाते हैं घर में जितने बड़े बुजर्ग लोग हैं वो तो आप से मिलने के लिए सब तयार बैठे हैं लेकिन मान लीजे कि एक छोटा सा बच्चा यह बच्ची जमीन पर बैठी है मान लीजे कि वो आपका बच्चा है या आपकी बच्ची है मा भूल गई माने सुबस को तयार करवा दिया था लेकिन आपके स्वागत में उसका ध्यान इदर उदर बट गया बच्चा मिट्टी में लोट गया है उसका सारे शरीर मिट्टी से भरा हुआ है या आपका छोटा भाई या बहन जिसका आप गोधी में खिलाया करते थे वो मिट्टी में लोट कर पड़ा हुआ है दो साल के बाद आप अपने बच्चे से मिल रहे हैं अपने छोटे भाई छोटी बहन से मिल रहे हैं वो तो मिट्टी में बिलकुल अटा हुआ पड़ा है तो आप क्या कहेंगे अच्छा ये मेरा बेटा है क्या इसको उठाओ और पहले स्नान करवाओ तब हम इसको हाथ में लेके इसका चुम्बन करेंगे ऐसा कोई करता है क्या कोई बाप जी नहीं उसका बच्चा चाहे उसके सारे बदन में धूल हो मिटी हो कीचड़ो जब दो साल के बाद अपने बच्चे को देखता है तो उस बच्चे को उठाकर गले लगा लेता है और उसको चुम्बन देता है उसको चूमता है और उसके गालों पर जो गंदगी है उसको स्वयम साफ करता है एक मनिश यदी इस तरह से करता है तो मनिश के सुरिष्टा सरविशक्तिमान प्रभू जिनोंने मेरी और आपकी सुरिष्टी की है जब वे पाप से भरे हुए मुझे और आपको देखते हैं तब स्नेह के साथ हमको अपने पास बुलाते हैं मेरे पास आओ मैं तुमको मुक्ति दूँगा आज इस सभा में ऐसा कोई भाई या बहन है क्या जिसने प्रभू के इस नेह को इस प्रेम को आज तक नहीं पहचाना है यदि इस तरह का कोई भाई या बहन हो याद रखिये हमारे जीवन में हमारे कर्म कितने भी बुरे क्यों न हो जिस तरह से एक बाप जो दो साल के बाद अपने बच्चे को देखता है तो एक दम से उसको गले लगा लिता है उस तरह से प्रबू किसी भी छंड हम को अपने से जोड़ कर हमारा लिंगन करने के लिए तयार है सिर्फ शर्त ये है कि हम प्रबू के बच्चे बन जाना चाहें उसके लिए प्रबू से बोले हैं प्रबू मैं पापी हूँ मैं आपको मुप्तिदाता के रूप में ग्रहन करता हूँ आज शाम को इन दोनों बातों के साथ मैं आप सब को छोड़ना चाहता हूँ पहली बात ये जो दूसरी बात मैंने बताई थी वो है अक्चली पहली बात पहली बात ये कि इस सभा में ऐसा यदि कोई व्यक्ति है जिसने आज तक प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड नहीं किया तो आज वो चण है आज वो सर्वोतन दिन है जब हम प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड कर लें दूसरी बात जिनों ने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड किया है प्रभु उनकी मदद करे कि वे प्रभु के ज्यान से भर जाएं जिसके कारण उस ज्यान से भर जाने के कारण प्रभु की भलाई से भर जाएं जिससे कि जो भी हमको देखे वो हमसे भलाई की उम्मीद करे, जो हमको देखे वो कहे कि अरे ये तो प्रभु ईशु का शिश्य है, इसलिए तो इसके जीवन में इतनी भलाई, इतनी कृपा, इतनी खुशी और दोसरों को मदद करने की इच्छा है आज प्रभु इस सभा में आए हुए सभी भाई और बेहनों को ये बाते समझने के लिए और अपने जीवन में व्यावहार में लाने के लिए मदद करें इन में से ये दी कोई बात आपको समझ में नहीं आई, तो सभा के बाद आकर हम मैंसे किसी से में मिले, हम आपको ये सारी बातें बहुत ही इस पष्टता से समझा देंगे प्रभु ने आज इस तरह की, इस तरह हमारी मदद की, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्र गुजार हूँ, जैवसे कि प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा, शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवम सहज भाशा में प्रवचन के लिए जगत प्र वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी, इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोचसाहन देता है, जै मसीह की